दौतरा खंड निउस में आपका स्वागत है सीमाद सहित अन्य जनपतु की आज की खबरों में बीते दिनों से लगातार पुरानी पेंशन बहाली की मांग करते आ रही कर्मचारी वर शिक्षत दिल्ली में विशाल रैली के बादा बागामी अक्टूबर माह में श्रीनगर ग इने मोपिस जिलाध्यक्ष पिजेंद्र लुंठी पताया कि अपनी मांग को लेकर जिले के सैकड़ों कर्मचारी वर शिक्षत इस्रेली में भाग लेंगे खहा कि पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर बीते एक साल से चर्णबध आंदोलन चलाया जा रहा है पर सरकार उनकी मांग को अंदेखा कर रही है जो सरासर कर्मचारियों और शिक्षकों की उपेक्षा को दर्शाता है उन्होंने मांग पूरी ना होने तक चर्णबध आंदोलन चारी रखने की बात कही है सीमान चनपत पिथोरागर के प्रसिध रंकर्नी एवं चनकवी जनार्दन उप्रेती चन्नुदा को शेर सिंग बिष्ट अनपर कुमाउनी कविता पुरसकार से सम्मानित किया जाएगा यह पुरसकार उन्हें कुमाउनी भाषा साहित्य एवं संस्कृती प्रचार समिती कसारदेवी अल्मोडा और पहरुत्वारा अगामी 4-6 नवंबर को प्रस्तावित पंद्रहवे राष्ट्रिय कुमाउनी भाषा सम्मेलन में प्रदान किया जाएगा आयुजन समिती के मीडिया प्रभारी नीरत चंदर जोशी ने बताया कि हुडेती निवासी जनार्दन उप्रेती का नाम इस प्रतिष्ठित पुरसकार के लिए कुमाउनी काव्य रचना के क्षेत्र में उनके विशेश योगदान को देखते होए चैनित किया गया है पुरसकार के लिए जन्नुदा का नाम चैनित होने को लेकर कई लोगों ने उन्हें शुपकाम नाय दी हैं बीते दिवस अलमोरा नगर के एंटीडी में जंगल में आग तेजी से फैलते हुए आवासिया कलौनी परिसर तक पहुच गई सुचना पर पहुची फायर टीम के समय से आग पर काबू पालेने से आग पहलने से बच गई मिली चानकारी के अनुसार बीते दिवस अलमोरा नगर के एंटीडीग शेत्र में अग्याद द्वारा कोड़े के धेर में आग लगाय जाने से आग एपियस कॉलिमी तक पहुच गई जिससे अफरात अफरी मच गई सूचना पर पहुची फायर टीम में त्वरित कारवाई करते हुए आधे घंटी के मशकत के बाद आग पर काबू पालेया जिससे आग आवासय परिसर में पहुचने से बच गई और खासा नुकसान होने से बच गया फायर टीम के आगपर काबू पा लेने के बाद लोगों ने राहत की सांस ली इथारगर में निपाल के तीम नागरे को द्वारा गलत तरीके से आधार कार्ट बनाकर भारत की नागरिकता लेने का मामला प्रकाश में आया है जिसको जिलादीकारी ने गंभीरता से लेती हुई जाच कर संबंधितों को कारवाई के निर्देश चारी किये हैं मिली चानकारी के अनुसार एक ही परिवार के तारा दत 54 वर्ष, इश्वरी देवी 51 वर्ष और किशनभट 31 वर्ष नेपाल के नादरिक हैं तारा दत की नेपाल के जुला घाट में किराने की दुकान हैं तीनों के पास भारत के आधार कार्ड हैं और दो देशों की नादरिकता है ये भारत के नाग्रिकों को रियायती दरों में मिलने वाले राशन और रसोई क्यास आधी को निपाल ले जाकर रुप्धो करते हैं ये ने मामले को गम भीरता से लेते हुए स्टेम सदर को जाच कर एक सप्ता में रिपोर्ट देने गलत तरीके आधार कार्ड निर्गत करने वालों की खिलाफ कारवाई करने के निर्देश दिये हैं शंपावत पुलिस अधीक्षक के आधेश अनुसार मादक पदार्थों की तसकरी वा ब्रिकी करने वालों की खिलाफ पुलिस द्वारा चलाया जा रहा अभियान लगातार जारी है अभियान के तहट बनबसाक शेतरान तरगत पुलिस, एसोजी और एसेसबी की संयोग ठ्रिकिंग के दोरान पाइक सवार दो योवकों से 32 ग्राम से अधिक स्नाइक बरामद तर गिरफदार किया गया फलाशी में सुंदर मंडल 24 वर्ष, निवासी किछा उदमसिंग नगर के कबजे से 18 ग्राम से अधिक और किछा के ही निवासे अनिकेट शर्मा 19 वर्ष, के पास 14 ग्राम से अधिक स्माइक बरामद हुई आरोपियों की खिलाफ NBPS Act की धारा 8 बट्टे, 21 बट्टे साथ में केस तरज किया गया उदमसिंग नगर के खटीमा क्षेत्र में एक पूर्वर रधान पर एक युवती से दुशकर्म के प्रयास और उसकी मां से मारपीट का मामला प्रकाश में आया है जिस पर पुलिस द्वारा केस तरज किया गया है मिली चानकारी के अनुसार खटीमा क्षेत्र में एक पूर्वर प्रधान एक घर में खुसा और वहां मौजूद युवती की मां के साथ मारपीट की वह उसका गला दबा कर मारने की कोशिश भी की पूर्वर प्रधान पर आरोप है कि उसने युवती के साथ दुशकर्म का प्रयास किया मारपीट के दौरान युवती की मां बेहोश हो गई जिसका पता चलने पर परिवार सदस्यों ने बेहोशी की हालत ने उसकी मां को खटीमा उप्सिला अस्पताल पहुचा कर भरती कराया पुलिस ने बताया कि मामले को लेकर आरोपी हाकम सिंग के खिलाफ मुगदमा दर्च किया गया है और जाच की जा रही है जाच के उपरान तद्रिम कारवाई अमल में लाई जाएगी पहाडी से गिरे पत्थर की चपेट में आने से एक महिला की दर्दनाक मौथ हो गई चारले ने घर के निकट के जंगल गई थी इस तवरान अचानक पहाडी से गिरे पत्थर की चपेट में आतर गंभीर रूप से घायल हो गई परिजनों को पता चलने पर ग्रामीनों की मदद से 108 के माध्यम से महिला को घायल को अस्पताल लाया गया जहां चिकित्सकों ने उसे मृत खोशित कर दिया गया खाना ध्यक्ष केस रावत ने बताया कि पंचायत नामा वो पोस्टमाटम की कारिवाही के बाद शफ परिजनों को सौंप दिया है महिला की मौत से एक शेत्र में शोक व्याप्त है नैनीताल जनपत के रामनगर सावल्दे में एक युवक का शफ संदिग धालत में एक पेर से लटका हुआ मिला फुलिस ने शफ को कबजे में लेकर पोस्टमाटम हाउस धेज दिया फुलिस मामले की जाच में जुड़ गई है सियो बलजीत सिंग भाकुनी ने बताया कि सावल्दे के जंगल में वन चौकी के पास एक युवक का शफ पेर से लटका होने की सूचना मिली थी फुलिस ने मौके पर पहुचकर युवक के शफ को कबजे में लिया और मृतका के जेब में पढ़े आधार कार्ट से उसकी गनेश सिंग पुत्र जैपाल सिंग निवासी धेला बंदोबस्ती उम्र 31 वर्ष के रोप में होई सियो ने बताया कि युवक दो माह से अपने घर नहीं गया था कहा कि पोस्ट मार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही स्थिती स्पष्ट हो पाएगी जान चारी है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं हमारे पिथारागाट समाचार न्यूज यूटूब चैनल पर नियमित खबरे सुनने के लिए हम से जुड़े समाचार सुने थन्यवाद